स्वागत है जी आपका Sports Hour पर। मेरा नाम है आकाश और बात करेंगे टीम Australia की, जिनके लिए बहुत ज्यादा सिरदर्दी अब बढ़ गई है। पहले तो ग्लेन Maxwell की इंजरी, एक फ्रीक इंजरी जो उनको गोल्फ कोर्स पर होती है, वो ऑस्ट्रेलियन टीम की टेंशन बढ़ा देती है। इंग्लैंड के अगेंस्ट उनको एक बड़ा ही क्रूशियल गेम खेलना है जो वो जीतना बिल्कुल चाहेंगे आर्च राइवल्स के अगेंस्ट। लेकिन अब एक और बड़ा झटका लग गया है टीम Australia को। ग्लेन Maxwell तो बाहर है ही, अब mitchell marsh वापस Australia लौट गए हैं। इस खबर ने सनसनी मचा दी क्योंकि एज क्योंकि किसी को किसी, कोई रीजन नहीं पता था। ऑल ऑफ अ सडन क्यों mitchell marsh वापस चलेंगे Australia, ये खबर आती है और सब पूछते हैं भाई रीजन क्या है। तो भाई पर्सनल रीजंस की वजह से, कुछ फैमिली इश्यूज हैं उनकी वजह से इंडेफिनिट टाइम के लिए, अभी आपको पता नहीं है कि mitchell marsh वापसी कब करेंगे, लेकिन एक हिंट जरूर दे दी उन्होंने अपने दोस्त मार्कस स्टोइनिस को कि भाई मैं वापस आऊंगा और world cup जीतने, हम दोनों साथ जीतेंगे world cup. इस तरह की वहां पर उनकी कम्युनिकेशन हुई है, उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन mitchell marsh एक कंप्लीट प्लेयर है और दो क्वालिटी ऑलराउंडर्स की सर्विसेज England Game में मिस करेगी Australia. ग्लेन Maxwell जो कि बड़ा रोल प्ले करते आए नजर आए हैं अभी रिसेंट टाइम्स में हमने देखा, चाहे वो बैट हो चाहे वो बॉल से हो, बड़े जबरदस्त परफॉर्मर है। Same with Mitchell Marsh. और आपको जैसे हम बात करते हैं कि अहमदाबाद जैसा विकेट, वहां पर आपको mitchell marsh ने जिस तरह के बैट से परफॉर्मेंसेस दी हैं, जिस तरह के quality same bowling allround option वो देते हैं Australia को, तो एक बड़ा एसेट है, एक बड़ी यूटिलिटी है टीम Australia के लिए। लेकिन अब आपको नहीं पता अब क्या जो लीग के गेम्स हैं आने वाले, अभी उनको मैचेस खेलने हैं क्रूशियल। Australia अभी भी क्वालिफाई नहीं करा है सेमीज के लिए, अभी भी उन्हें एटलीस्ट दो गेम्स जीतने हैं। तो England Game Australia के लिए बहुत ज्यादा क्रूशियल है, जहां पर ना आपको ग्लेन Maxwell नजर आएंगे और ना ही आपको mitchell marsh नजर आएंगे। अब मार्कस स्टोइनिस ने क्या रिवील करा है वो आपके सामने चला देते हैं जी। एग्जैक्टली उन्होंने क्या बोला है, ये मार्कस स्टोइनिस ने mitchell marsh के बारे में बोला है, he is flown home late last night, he is got a family issue going on and like we all know family is very important. उन्होंने कहा कि देखिए वो बीती रात बहुत, आप कह सकते हैं कि बहुत शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए, मतलब आप कह सकते हैं कि उसके लिए आपको समय भी नहीं लगा और आपको पता चला कि अब आपको ऑल ऑफ अ सडन वहां पर वापस जाना पड़ रहा है अपने घर। तो उनको वहां पर रात को ही पता चला कि is got a family issue going on, उनकी फैमिली में कुछ कंसर्न्स है, कुछ इश्यूज हैं, इस वजह से उन्होंने कहा देखिए फैमिली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और कुछ भी मसला होता है तो आपको जाना पड़ता है, चाहे वो बीच world cup ही जाना क्यों ना पड़े। Australia के लिए अभी भी आप देखते हैं कि बांग्लादेश गेम है और उसके अलावा आपके पास अफगानिस्तान गेम है, England Game है, दो गेम जीतने हैं। सो सब Australia को फैंसी कर रहे हैं कि हाँ आप वहां पर जीत दर्ज करके सेमीज में एंट्री करोगे। लेकिन ग्लेन Maxwell और अब mitchell marsh एक बड़ा झटका जरूर है।
Is doing the right thing and is getting home and is seeing the people he needs to see, and then I don't think there is a timeline on when he is coming back. तो एक बड़ी खबर खुद मार्कस स्टोइनिस ने ही दी कि भाई इंडेफिनिट पीरियड के लिए अभी अभी आपको नहीं पता टाइमलाइन क्या है, टाइम फ्रेम क्या है कि कब तक Mitchell Marsh वापसी करेंगे, लेकिन एक जैसे नीचे आइडिया आपको पता चलेगा, but I am sure he will do what he needs to do at home and then and then get back. He sent me a message last night, उन्होंने मुझसे बीती रात एक मैसेज शेयर किया और उन्होंने कहा I'll be back home for a little bit and then I'm coming back to win this World Cup, so that makes me smile. तो उन्होंने साफ सीधी बड़ी चीज कह दी है कि भाई मैं थोड़े समय के लिए ही घर वापस जा रहा हूं, कुछ फैमिली इश्यूज हैं उनको मैं निपटा कर और सारी चीजें सॉर्ट कर कर मैं वापस आऊंगा और world cup हम साथ जीतेंगे। तो ये Mitchell Marsh ने बड़ी प्रेडिक्शन कर दी है जी, जो ऑस्ट्रेलियन खेमे में कमी कहीं ना कहीं एक आप कह सकते हैं कि एक एक खुश होने का मौका जरूर देंगे कि हाँ Mitchell Marsh at some point of time इस world cup में, चाहे वो सेमीज हो बड़े मैचेस हो, Mitchell Marsh वापसी करेंगे। वो अभी अपनी फैमिली इश्यूज को सॉर्ट करने Australia वापस चले गए, लेकिन हाँ इंग्लैंड अगेंस्ट अगर Mitchell Marsh के बिना उतरेगी Australia, ग्लेन Maxwell के बिना उतरेगी, कहीं ना कहीं वो एक एडवांटेज कहीं ना कहीं वो नलिफाई हो गई है और ये मैच टक्कर का होने वाला है, क्योंकि इंग्लैंड भी चाहेगा कि भाई आर्च राइवल्स Australia के अगेंस्ट, अब तो साख की लड़ाई हो गई इंग्लैंड के लिए जिनका world cup बहुत ज्यादा ऑर्डिनरी गया है, तो कहीं ना कहीं इस मैच में रोमांच बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा जो अहमदाबाद में खेला जाएगा नरेंद्र मोदी स्टेडियम में। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मैं लेता हूं इजाजत। जय हिंद, जय भारत।